सो now Brightcom group limited अब देखिए नौ रुपए इकसठ पैसे पर क्लोजिंग हुई है एंड यहाँ पर आपके सामने आठ लाख रुपए की penalty लग गई है। एंड यहाँ पर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से ये आठ लाख रुपए की penalty है? अच्छा, दो तरह की penalty इसमें लगी हुई है, एक तो छह लाख प्लस दो लाख रुपए की अलग से यहाँ पर penalty लगी हुई है। दो वॉयलेशन यहाँ पर करे गए हैं, उसकी वजह से ये penalty लगती हुई दिखाई है। एक्चुअल में बहुत सारे वॉयलेशन है जो कि लिखे हुए हैं, तो यहाँ पर क्या ये पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव न्यूज है brightcom ग्रुप के लिए? तो आपके सामने वॉयलेशन प्रोविजंस हैं जो कि आपके सामने दिए गए हैं एंड ये सेबी के बनाए हुए हैं, राइट। उसके तहत यहाँ पर आपके सामने penalty लगती है अगर आप इसको वॉयलेट करते हैं तो। लिस्टिंग एंटिटीज के लिए ये फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है एंड सभी इसको फॉलो करते हैं। अगर कोई भी इसको तोड़ता है, इस रूल्स को तोड़ता है, तो फिर penalty जरूर लगती है, जो कि हमें देखने को मिल रही है छह लाख रुपए की। क्या ये penalty जो है उसके लगने के बाद पूरा का पूरा मामला जो brightcom ग्रुप का चल रहा है वो सब बंद हो जाने वाला है? तो सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि आप इसको याद रखिएगा, ये वॉयलेशन जो प्रोविजन है उसको याद रखिए, हम इसको सर्च करके देखेंगे कि ये क्या है। दूसरा आपके सामने रेगुलेशन 22A ऑफ LODR रेगुलेशन 2015 में बनाया गया रूल, जो कि यहाँ पर आपके सामने उसके तहत है दो लाख रुपए की penalty और लगी है, जोड़ जाड़ कर आठ लाख रुपए की penalty लग चुकी है brightcom ग्रुप के ऊपर। एंड इसको यहाँ पर जमा करने की डेट भी दी गई है, 45 डेज यहाँ पर दिए गए। तो रेगुलेशन 20A इसके बारे में क्या कहना है, 22A राइट, सिक्योरिटीज यानी सेबी यहाँ पर लिस्टिंग ऑब्लिगेशन है, इसका नाम LODR का मतलब है listing obligation and disclosure requirement. ये यहाँ पर 2015 के रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए गए थे सेबी की तरफ से, जोड़ा गया था। स्टेक होल्डर कमेटी यानी कि at least one of the member of the stakeholder relationship committee SRC must be an independent director, यानी कि स्टेक होल्डर रिलेशनशिप कमेटी का एक यहाँ पर मेंबर को इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाना जरूरी है। अगर लिस्टेड एंटिटी है तो आउटस्टैंडिंग एसआर यानी कि stakeholder relationship equity shares, then at least two third of the SRC must be an independent directors. Independent directors का होना जरूरी है। अब यहां पर इस रूल को वॉयलेट किया है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स नहीं बनाए गए हैं, इस वजह से आपके सामने penalty लगती हुई दिखाई दी है छह लाख रुपए की। तो भैया इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ना हो नियुक्त करने की वजह से आपके सामने छह लाख की penalty लगी। अब उसके बाद आती है ये दो लाख की penalty किस लिए लगी हुई है, तो आपका यहाँ पर जो मैटर है ये बैठता है शेयर होल्डिंग पैटर्न का। शेयर होल्डिंग पैटर्न को डिस्क्लोज ना करने की वजह से आपके ऊपर यहाँ पर penalty लगती हुई दिखाई दी है, जो कि लिस्टेड एंटिटीज को यहाँ पर करना पड़ता है before listing securities, one day before listing securities, यानी कि आईपीओ आया हो और लिस्ट हुई हो कंपनी, तो उसके एक दिन पहले आपको जो है यहाँ पर स्टॉक एक्सचेंजेस पर शेयर होल्डिंग पैटर्न का यहाँ पर अपडेट करना जरूरी है। क्वार्टरली अगर यहाँ पर खत्म हो जाते हैं, जैसे क्वार्टरली नंबर आते हैं तो क्वार्टर जब खत्म होता है तो उसके 21 दिन के भीतर भीतर यहाँ पर आपके सामने शेयर होल्डिंग पैटर्न होना जरूरी है।
अगर यहाँ पर कंपनी ने कैपिटल रिस्ट्रक्चरिंग करे, पैसे जुटाए हैं वगैरह वगैरह, तो उसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है वो चेंज होता है। तो वो चेंज होने की वजह से आपको जो है 10 दिन के भीतर भीतर आपका नया शेयर होल्डिंग पैटर्न आपके सामने होना चाहिए। तो ये 2 लाख में आपका पहले तो शेयर होल्डिंग पैटर्न की वजह से penalty लगी हुई है। दूसरा यहाँ पर सबमिट ऑडिट स्टैंडअलोन रिजल्ट, यानी कि आपके सामने भैया जो फाइनेंशियल ईयर का जो हमारे सामने नंबर नहीं आए, काफी टाइम से क्वार्टरली नंबर्स गायब थे, उसके ऊपर यहाँ पर penalty लगी हुई है। तो ये शेयर होल्डिंग पैटर्न प्लस आपके सामने क्वार्टरली नंबर्स ना होने की वजह से ये penalty सेबी ने थोप दी है brightcom group को। तो यहाँ पर आपके सामने जो है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ना नियुक्त करना plus share holding pattern plus quarterly numbers, इन सब की ना मौजूदगी नहीं होने की वजह से आपके सामने penalty लगी है। ये कोई भी यहाँ पर जो है ना, ना तो Good news है ना कि bad news है, ये ध्यान रखिएगा। क्योंकि अगर आप देखेंगे पहले से ही एक अंदाजा था कि इसके ऊपर penalty लगनी है, हम लोग भले ही बात ना करी हो लेकिन रूल्स को जो वॉयलेट करे हैं उसके ऊपर penalty लगनी थी। एंड कहीं ना कहीं ये यहाँ पर मैनेजमेंट जानता था, सिंपल सी बात है, हम नहीं जानते थे, हमने इतना गौर नहीं किया कि इसके ऊपर भी penalty लगेगी। एक्शन लग रहा था कि एक्शन एनएसई और बीएसई ने ले दिया है एक्सचेंजेस पर and Monday to Monday trade कर रहा है, तो हमें लगा कि हाँ भैया यहाँ तक सुलट गया मामला, ये अभी तक यहाँ पर जो है ना फॉलो नहीं कर रहे हैं, क्वार्टरली नंबर्स नहीं ला रहे हैं, शेयर होल्डिंग पैटर्न नहीं ला रहे हैं, एंड यहाँ पर आपके सामने जो है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स जो कि यहाँ पर देखने को मिला है। तो ये आपके सामने है, ये कोई अच्छी खबर भी नहीं है ना कोई बुरी खबर है, इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये दिक्कत की बात है कि फीस बहुत सारी हो गई, penalty हो गई, पुरानी penalty भी है, है ठीक है ना। अब, अब ये भरने कब भरेंगे, अब पता नहीं मैनेजमेंट वेट कर रही है सेट के उस फैसले का जो 1 अक्टूबर को आना है, क्या उसके लिए मैनेजमेंट रुकी हुई है? भाई अंदर से तो हम नहीं जानते, एक यहाँ पर जो है ना अंदाजा लगा सकते हैं कि शायद कुछ, शायद कुछ सेट अच्छा बोल दे एंड उसकी वजह से यहाँ पर जो है brightcom group को वो penalty ना चुकानी पड़े। फिर भी, फिर भी यहाँ पर है क्या कि बॉस जो penalty है वो तो चुकानी ही पड़ेगी, एक्सचेंजेस की फीस तो देनी ही पड़ेगी, एंड जो आपने क्वार्टरली नंबर ना ले आए एंड यहाँ पर हमारे सामने शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ना लेकर आए, तो इसकी वजह से आपको जो penalty देनी पड़ेगी वो तो भरनी तो पड़ेगी भैया तुमको, तुम ही तो नहीं लेकर आए, उसमें सेबी ने क्या आपके हाथ थोड़ी रोक दिए थे, कलोल सेन यहाँ पर मौजूद थे, क्वार्टरली नंबर्स लाने में कितना समय लगता है। चलो ठीक है जो दिक्कत है, चलो ठीक है यहाँ पर ऑडिटर चला गया वगैरह वगैरह, तो वो ऑडिटर गया किसकी बदौलत है, आप ही की बदौलत गया है। अब दूसरा ऑडिटर आपके पास नहीं टिक पा रहा तो उसमें हमारी क्या गलती है, किसी भी यहाँ पर शेयर होल्डर की गलती तो है नहीं कि brightcom group का जो ऑडिटर वो भाग गया, इतने दिनों तक रहा, लास्ट मोमेंट पर भाग गए, क्या मतलब है। ऐसे में यहाँ पर जो है ना सेबी को कुछ यहाँ पर कड़े चीजें रुख अपनाना चाहिए था। अब ऑडिटर का भी कहना है कि ये तो पूरा यहाँ पर जो है ना आप हमारे सामने इन्फो नहीं रख रहे हैं, आप रिजल्ट बनाए कैसे, तो ऑडिटर भी कोई गलती नहीं है। तो पूरा मामला जो है ना वो बिल्कुल घुमा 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 करके है। बट एटलीस्ट अगर आप देखें सेट का फैसला अगर इनके फेवर में आ भी गया तब भी ये penalty चुकानी ही पड़ेगी, इसमें तो कोई शक की बात है ही नहीं। तो पता नहीं देर का बात की है, इसमें क्या है कि स्टॉक पर जो है वो मन चाहे प्रेशर बन सकता है, सिंपल सी बात है, विदाउट एनी रीजन यहाँ पर जो है प्रेशर में आ, आ सकता है स्टॉक, क्योंकि आप देखेंगे लगातार penalty बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली है, बढ़ती चली जा रही है, बट एक्सचेंजेस की फीस तक नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पर ना इस penalty को बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं लेना है, क्योंकि जो रूल्स वायलेशन किए तो उसके ऊपर तो penalty आनी थी, तो हम उसमें नेगेटिव का लिए हो जाए, सिंपल सी बात है। पॉजिटिव होना नहीं है, ऐसा नहीं है कि बस वन टाइम हो गया, सेबी ने कर दिया, ऑर्डर फाइनल हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ penalty है जो कि इनके बदौलत यहाँ पर लग रही है, अब उसको क्या कर सकते हैं। अच्छा, छोटी सी penalty ये कंपनी के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये एक अच्छी बात है। ऐसा नहीं है कि आठ दस करोड़ की penalty हो गई, तो वो चीज नहीं है। बाय द वे यहाँ पर अगर आप देखें तो सेबी भी यहाँ पर जो है ना पूरी तरीके से यहाँ पर उतरी नहीं है, सारी चीजें पता नहीं कर पा रही। पूरे चौंतीस पन्ने हैं, चौंतीस पन्ने में बहुत सारी चीजें दी गई हैं। ये तो हमने फाइनली लास्ट में जो penalty लगी है किस बेसिस पर लगी है, क्या इन्होंने वॉयलेट किया है, वो हमने समझा। लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखें इनके रिप्लाईज और सेबी के पूछे हुए क्वेश्चंस वो लिखे हुए हैं पूरे, अब उसको पढ़ने में पूरा यहाँ पर टाइम लग जाएगा। और अपने को पता है कि हाँ भैया इन्होंने अटकाया है, यानी कि मैनेजमेंट ने जो सेबी ने पूछा वो मैनेजमेंट ने बताया नहीं है। अब उसमें देर पर देर करते रहे, देर पर देर करते रहे, तो उसमें क्या ही कर सकते हैं। फैसला तो सेबी ही लेगी, सेबी को लेना भी चाहिए। सेट का देखते हैं भैया, सेट क्या बोलते हैं, जो भी हो भैया फाइनल होने का टाइम है, फाइनल हो जाए तो ज्यादा बेहतर। अब स्टॉक तो ऑलरेडी हमने जो है तबाह होते हुए देख लिया, अब बचा ही क्या है, होप है बस, और उस होप की बदौलत ही यहाँ पर रुके हुए हैं, इससे ज्यादा तो कुछ है नहीं भाई। जिस रेट को हमने सात रुपए का देख लिया, उससे ज्यादा और क्या गिरा हुआ है स्टॉक देखेंगे, तो वो सिंपल सी बात है। तो ये जो भी है वो आप टेंशन मत लीजिए, कोई नेगेटिव न्यूज नहीं है, लेकिन हाँ कोई पॉजिटिव न्यूज नहीं है। ये penalty लगनी थी जो कि इनकी वजह से लगी है, डजेंट मैटर। तो आप देखते हैं, बस हमारी निगाहें तो बस एक अक्टूबर को ही है, एंड यही सबसे बड़ा दिन है। सेट क्या बोलता है एंड यही brightcom group के शेयर होल्डर्स पर impact करेगा। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले आप बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए, खुद की स्टडी करिए, उससे बेहतर कुछ भी नहीं, खुद की स्टडी मस्ट है। तो आप दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।